दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र GS Pointer श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए उपयोगी सामान्य विज्ञान खंड के अंतर्गत भौतिक विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो। इसमें हम ऊष्मा एवं ऊष्मागतिकी, तरंग गति तथा ध्वनि अध्याय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं GS Pointer सामान्य विज्ञान खंड के अंतर्गत भौतिक विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग दो। सबसे पहले ऊष्मा एवं ऊष्मागतिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, संवहन के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है किसमें? तो उत्तर है गैस और द्रव में। अगला प्रश्न है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड की वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के पानी द्वारा उत्पन्न जलन से अधिक गंभीर होती है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण ये है, वाष्प द्वारा अधिक ऊष्मा दी जाती है क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है, इसीलिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड की भाप से जलना 100 डिग्री सेंटीग्रेड के पानी के जलने से अधिक खतरनाक और गंभीर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि? तो कारण है भाप में गुप्त ऊष्मा अधिक होती है, इसलिए भाप से हाथ अधिक जलता है। अगला प्रश्न है, एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान से वाष्प में 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम तक ले जाने के लिए आवश्यक ऊष्मा कितनी है? तो उत्तर है 720 कैलोरी। अगला प्रश्न है दोस्तों, सेंटीग्रेड एवं फारेनहाइट तापक्रम कब समान रहते हैं? तो उत्तर है माइनस चालीस डिग्री पर। याद रखिएगा, ये प्रश्न बार-बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। माइनस चालीस डिग्री पर सेंटीग्रेड और फारेनहाइट तापमान समान होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह बिंदु जिस पर फारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दोगुना होता है, ये है 160 डिग्री सेंटीग्रेड। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान डिग्री सेल्सियस में कितना होता है? तो ये लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस या छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस होता है एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो ये 310 केल्विन होता है। और देखिए मानव शरीर का सामान्य तापक्रम अंठानवे दशमलव चार डिग्री फारेनहाइट है, इसके बराबर डिग्री सेल्सियस में तापक्रम कितना है? तो आप जानते हैं लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस या छत्तीस दशमलव आठ नौ डिग्री सेल्सियस एकदम शुद्ध रूप में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होगा? तो ये है छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस। फ़ारेनहाइट तापमान पर दोस्तों 200 डिग्री फ़ारेनहाइट का मान सेल्सियस पैमाने पर कितना होगा? तो उत्तर है तिरानवे दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है दोस्तों 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होता है? तो उत्तर है 104 डिग्री फ़ारेनहाइट। दोस्तों 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट पैमाने पर होता है। अगला प्रश्न है 50 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होगा? तो ये 122 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। अगला प्रश्न आपसे संबंध पूछा गया है कि माना कि औसत तापमान जो है सेंटीग्रेड यानी सी और फ़ारेनहाइट एफ हो तो सी और एफ तथा सी एफ का संबंध एफ बराबर नौ बटे पाँच सी प्लस बत्तीस होता है, तो एफ और सी का संबंध क्या होगा? तो उत्तर है एफ बराबर नौ बटे पाँच सी प्लस बत्तीस। अगला प्रश्न है दोस्तों, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण ये है कि एल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वचालित इंजन या ऑटोमोबाइल्स के लिए हिमरोधी के तौर पर कौन सा रसायन प्रयुक्त होता है? तो उत्तर है एथिलीन ग्लाइकॉल। परम शून्य ताप क्या होता है? तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर या परम शून्य ताप सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव ताप है। ये जीरो केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस, क्योंकि इसके नीचे का तापमान संभव नहीं होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गर्म करने से विस्तारण पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो गर्म करने से विस्तारण जो है वो पदार्थ का घनत्व घटा देता है। एक प्रश्न बार-बार पूछा जाता है कि जब बर्फ पिघलती है तो आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उत्तर है बर्फ के पिघलने पर आयतन घटता है। अगला है दोस्तों, समय की दृष्टि से दो द्रव P और Q तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक उतार चढ़ाव के नीचे आरेख में दिखाया गया है। तो यहाँ पर तापमान है एक्स एक्सिस पे, वाई पे आपका समय है। इसमें आपको दिखाना है Q और P के तापमान पर। तो उत्तर है Q का ताप P की तुलना में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तेजी से पहुंचा है, क्योंकि इसमें Q के तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचने पर जो समय है वो कम लिया गया है P की अपेक्षा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, थर्मोस्टेट किससे संबंधित है? तो ये तापक्रम से संबंधित है। थर्मोस्टेट या ताप अस्थायी का प्रयोजन क्या है? तो उत्तर है तापमान को स्थिर रखने का कार्य थर्मोस्टेट से किया जाता है। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या कार्य है? तो एक समान तापमान बनाए रखना। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने के लिए सुरक्षित तापमान तो चार डिग्री सेल्सियस है। एक प्रश्न है दोस्तों, जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वो कुरकुरे हो जाते हैं, इसका कारण क्या है? तो फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है, इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, इसी कारण सीले बिस्कुट कुरकुरे हो जाते हैं। अगला प्रश्न कथन कारण पर है। कथन है बर्फ का टुकड़ा पेय को ठंडा बना देता है। कारण है बर्फ पिघलने के लिए पेय से गुप्त ऊष्मा लेता है, जिससे पेय ठंडा हो जाता है। तो आप जान लीजिए ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन कारण से संबंधित है। कथन है बड़े शीतगृह संयंत्र रेफ्रिजरेंट यानी प्रशीतक के रूप में अमोनिया का उपयोग करते हैं, जबकि घरेलू रेफ्रिजरेटर्स क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी का प्रयोग करते हैं। कारण है कि अमोनिया को कम दाब और परिवेश ताप पर द्रवित किया जा सकता है, तो ये सही नहीं है। ए सही है परंतु आर गलत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि जब फ्रीजर पर बर्फ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह प्रभावित होता है, बिल्कुल सही है। कारण है कि बर्फ एक दुर्बल चालक है, तो यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है और चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उत्तर है शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ती है, साथ ही इसकी चौड़ाई भी बढ़ती है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए हुए धातु गोलक और धातु वलय के चित्रों पर ध्यान दीजिए। यहाँ पर गोलक और यहाँ धातु वलय दिया गया है। पत्ती से बने धातु वलय के छिद्र में धातु गोलक भर सकता है। यदि गोलक को गर्म करें तो वह अटक जाता है, परंतु यदि धातु वलय को गर्म करें तो उत्तर है जब धातु वलय को गर्म करेंगे तो गोलक निकल सकेगा, क्योंकि तापन से प्रसार के कारण वलय का व्यास बढ़ जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है, दो धातुओं ए और बी की पट्टियाँ यहाँ पर मजबूती से जुड़ी हुई हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। गर्म करने पर ए जो है ये बी से अधिक फैलता है, तो यदि इस जुड़ी हुई पट्टी को गर्म किया जाए तो कौन सा रूप ग्रहण करेगा? तो ये देखिए ए का प्रसार बी से अधिक है, इसलिए ब्लेड जो है या पत्ती इस रूप में आपकी मुड़ेगी।
अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है तांबे के एक टुकड़े को और कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया गया, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। सही है। कारण है कि तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है। तो दोस्तों ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन जो गर्मी के तापमान के ऊपर जो कथन दिया गया है वो स्पष्टीकरण नहीं है। ये सही है कि तांबे के टुकड़े और कांच के टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म करने पर, स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच से अधिक गर्म लगेगा, लेकिन तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है, ये सही स्पष्टीकरण नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातःकाल में छुएं तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है, इसका कारण क्या है? तो उत्तर है लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा का अच्छा चालक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता में क्या अंतर होगा? तो हवा का तापमान बढ़ने पर जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ती है। तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है, इसका कारण क्या है? तो ओस नहीं बनती है क्योंकि वाष्पीकरण की दर तेज होती है तेज हवा वाली रात में। अगला सही कथन क्या है? तो दोस्तों एयर कंडीशनर और एयर कूलर दोनों ही आर्द्रता नियंत्रित करते हैं, ये सही कथन नहीं है क्योंकि दोस्तों एयर कंडीशनर तापमान और आर्द्रता दोनों नियंत्रित करता है, जबकि एयर कूलर केवल तापमान को। अगला प्रश्न है, कमरे में लगा हुआ वातानुकूलक नियंत्रित करता है किसे? तो तापमान और आर्द्रता दोनों को। डेजर्ट कूलर द्वारा शीतलन किस पर आधारित है? तो डेजर्ट कूलर वाष्पन शीतलन पर आधारित है। कमरे को कैसे ठंडा कर सकते हैं? तो संपीड़ित गैस छोड़ने से कमरे को ठंडा किया जा सकता है। अगला प्रश्न है कि गीले कपड़े सबसे जल्दी कब सूखेंगे? तो कम आर्द्रता और अधिक तापमान पर गीले कपड़े सबसे जल्दी सूखेंगे। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखिए, जब नमक में, जब पानी में नमक मिलाया जाता है तो क्या होता है? उत्तर है क्वथनांक बढ़ता है और जमाव बिंदु घटता है। तो याद रखिएगा, जब जल में अशुद्ध या नमक मिलाई जाती है तो इससे उसका क्वथनांक बढ़ता है और जमाव बिंदु घटता है। अगला प्रश्न है, जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु, तो दोस्तों पानी का क्वथनांक बढ़ेगा और हिमांक बिंदु घटेगा।
अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है ऊंचाई वाले स्थानों में भोजन पकाने के लिए उसमें नमक मिलाया जाता है। कारण है कि ऊंचाई वाले स्थानों में तापमान कम होता है। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, थर्मस बोतल में पेय पदार्थ को कुछ समय तक उसी तापमान पर रखने के लिए उसकी दीवारों पर किसकी परत लगाई जाती है? तो ये रजत परत लगाई जाती है। थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक तरल जो है गर्म या ठंडा रहता है। क्यों? तो उसमें चालन, संवहन और विकिरण द्वारा उष्मा की कोई हानि या प्राप्ति नहीं होती है, इसलिए थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक कोई जो द्रव है वो ठंडा या गर्म रहता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े पहनना ज़्यादा आरामदेह है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण ये है कि वे अपने ऊपर पड़ने वाली सारी उष्मा को परावर्तित कर देते हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है जाड़ों में पहनने के लिए हम सफ़ेद कपड़ों को वरीयता देते हैं, ये सही नहीं है। कारण है कि सफ़ेद कपड़े उष्मा के अच्छे परावर्ती होते हैं, सही है। तो ए भ्रामक है किंतु आर सत्य है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन है कि हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। कारण है कि हल्के रंग उष्मा को कम अवशोषित करते हैं। तो यहाँ पर देखिए कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पसीने का प्रमुख उपयोग या मुख्य उपयोग क्या है? तो उत्तर है शरीर का तापमान नियंत्रित करने में पसीने की उपयोगिता है। अगला प्रश्न है, गर्म मौसम में पंखा चलने से आराम महसूस होता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण ये है कि हमारा पसीना तेजी से वाष्पीकृत होता है। मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है वाष्पीकरण। और यहाँ पर देखिए एक विशेष दिन और समय में चुरू में 48 डिग्री सेंटीग्रेड और शिमला में 24 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान था। सभी रूपों में समान धातु के दो प्यालों में पानी चुरू में पंचानवे डिग्री सेल्सियस और शिमला में इकहत्तर डिग्री सेल्सियस पर रखा गया। दोनों में से वह प्याला जो कमरे के तापमान पर पहले पहुंचा, तो उत्तर है तापांतर समान होने के कारण दोनों प्याले कमरे के तापमान पर एक ही समय में पहुंचे। अगला प्रश्न है, ग्रीष्मकाल में आर्द्र उष्मा का अनुभव होता है जब मौसम कैसा होता है? तो जब मौसम उमस वाला होता है तो उस समय आर्द्र उष्मा का अनुभव होता है। शुष्कता दशा किससे संदर्भित है? तो शुष्कता की स्थिति तब होती है जब आर्द्रता कम होती है।
अगला प्रश्न कथन और कारण से सही है। कथन है कि ऊंचाई बढ़ने के साथ जल का क्वथनांक बिंदु घटता जाता है, सही है। और ऊंचाई बढ़ने के साथ वायुमंडलीय दाब यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ता है, ये सही नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ए सही है लेकिन आर गलत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है लेकिन हम इसका अनुभव नहीं करते, क्यों? तो क्योंकि हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है, इसलिए हम वायुमंडल के दबाव को अनुभव नहीं करते हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। तापमान में वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की श्यानता बढ़ जाती है, तो ये सही नहीं है क्योंकि तापमान बढ़ाने पर ग्लिसरीन का जो गाढ़ापन है वो कम होता है। कारण है कि तापमान में वृद्धि अणुओं में गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है, तो सही है। तो यहाँ पर सही उत्तर ए गलत लेकिन आर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, इसका कारण क्या है? तो उत्तर है अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है। अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में खाना शीघ्रतापूर्वक बन जाता है, इसका कारण क्या है? तो बढ़ा हुआ दाब जो है वो क्वथनांक को बढ़ा देता है, इसीलिए प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बनता है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि प्रेशर कुकर में एबोनाइट का हत्था लगा होता है, कारण है कि एबोनाइट मजबूत होता है। तो यहाँ पर ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है क्योंकि एबोनाइट मजबूती के नाते नहीं, लेकिन एबोनाइट यहाँ उष्मा के कुचालक के नाते प्रेशर कुकर में उसका हत्था लगाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रेशर कुकर के अंदर का उच्चतम ताप निर्भर करेगा किस पर? तो ये ऊपर के छेद के क्षेत्रफल और उस पर रखे गए वजन पर। अगला प्रश्न है, किसी प्रेशर कुकर में जिस तापमान पर खाद्य पकाए जाते हैं वह मुख्यतः निर्भर करता है किस पर? तो देखिए, ढक्कन में स्थित छिद्र का क्षेत्रफल, ज्वाला का तापमान या ढक्कन का भार। तो इसमें से ढक्कन के ऊपर छिद्रित छिद्र का क्षेत्रफल और ढक्कन के भार पर निर्भर करता है प्रेशर कुकर का जो तापमान है। अगला प्रश्न है, जब पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री तक गर्म किया जाता है तो इसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ये आयतन पहले घटता है और फिर बढ़ता है। अगला प्रश्न है, यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री कर दिया जाए तो क्या होगा? तो जल का आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप और 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलते जल में ऊष्मा की मात्रा एक समान होती है। दूसरा है, बर्फ की संगलन गुप्त ऊष्मा और जल की वाष्पन गुप्त ऊष्मा बराबर होती है।
तीसरा है कि वातानुकूलित में कक्ष वायु में वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है और द्रवणित कुंडली पर ऊष्मा का निरसन होता है। तो इनमें से कथन तीन केवल सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, इसका कारण क्या है? तो कारण है कि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है, इसलिए पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी। अगला प्रश्न है, जल युक्त गिलास में तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा जब पिघलता है तो पानी का स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उत्तर है, जल युक्त गिलास में तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा जब पिघलेगा तो पानी के स्तर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, सेम रहेगा। अगला प्रश्न है, साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छन्न रातें अपेक्षाकृत गर्म होती हैं क्योंकि बादल, तो दोस्तों बादल पृथ्वी से छोड़ी गई ऊष्मा को परावर्तित करते हैं, इसलिए साफ रातों की तुलना में जो बादल युक्त रातें होती हैं वो गर्म होती हैं। अगला प्रश्न है, बादल आच्छादित रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती हैं, इसका कारण ये है कि बादल पृथ्वी तथा हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकते हैं। अगला है दोस्तों, शीत कोष्ठ में भंडारित फल अधिक समय तक चलते हैं, इसका कारण क्या है? तो शीत कोष्ठ में जो श्वसन की दर है वो घटा दी जाती है, इसलिए दोस्तों जो हमारे शीतगृह होते हैं वहाँ पर भंडारित फल अधिक समय तक चलते हैं। अगला है कि हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है, वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने पर गुब्बारे के साइज पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उत्तर है, वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने पर गुब्बारे के साइज में वृद्धि होगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वायुमंडलीय दाब कम होता है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, बिल्कुल सही है। कारण है कि ऊनी रेशे एक विशेष प्रकार के प्रोटीन के बने होते हैं जो ऊष्मा के कुचालक होते हैं, तो ये सही नहीं है। ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं क्योंकि उनके बीच में जो खाली स्थान होता है उनमें हवा होती है, हवा ऊष्मा की कुचालक होती है, इसलिए ये जो है ऊष्मा बाहर नहीं निकलने देती, तो इसी कारण ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं। अगला है सही कथन नहीं है, तो सही कथन नहीं है कि आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि वेग कम हो जाता है, ये कथन सही नहीं है। अगला है कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर क्या किया जा सकता है? तो उत्तर है कमरे में जो है दोस्तों रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर हम कमरे के तापमान को थोड़ा गर्म कर सकते हैं। यानी अगर कमरे में कोई रेफ्रिजरेटर रखा है उसका दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरे का जो तापमान है वो ठंडा नहीं बल्कि गर्म होगा। ये चीज़ आप क्लियर कर लें।
अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यदि किसी गैस का आयतन 27 डिग्री सेल्सियस पर संपीड़ित मोल का आधा रह जाए तो उसे पुनः मूल आयतन प्राप्त करने के लिए कितना गर्म किया जाएगा? तो 327 डिग्री सेल्सियस तक इसे गर्म किया जाएगा। अब आइए दोस्तों देख लेते हैं तरंग गति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है तरंग गति। इसके बाद हम दोस्तों तरंग गति से संबंधित जो महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्न हैं आइए देखते हैं। रेडियो तरंगों, यक्ष तरंगों और प्रकाश तरंगों तथा ध्वनि तरंगों में से वो जो यांत्रिक तरंग है, तो उत्तर है ध्वनि तरंगें यांत्रिक तरंगें होती हैं। अगला है रेडियो तरंग, ध्वनि तरंग, यक्ष किरणें और गामा किरण में से अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण कौन सा है? तो ये ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। वायु में ध्वनि की तरंग कैसी होती है? तो याद रखिएगा वायु में ध्वनि की तरंग अनुदैर्ध्य होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दीर्घ रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं कहाँ से? तो पृथ्वी के वायुमंडल से संबंधित एक आयन मंडल है, आयन मंडल परत है, आयनोस्फीयर, वहाँ से दीर्घ रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं। अगला है दोस्तों, बेतार के तार का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परावर्तित किया जाता है कैसे? तो आयनोस्फीयर के द्वारा। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के स्तरों में से जो स्तर उत्तरदायी है तो ये है आयन मंडल। अगला प्रश्न है, प्रकाश, ऊष्मा, ध्वनि और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में से वे तरंगे जो शून्य में संचरण नहीं कर सकती, तो ये हैं ध्वनि तरंगे। दोस्तों ध्वनि तरंगे शून्य में संचरण नहीं कर सकती हैं। अगला है कास्मिक किरणें। तो कास्मिक किरणें दोस्तों आवेशित किरणें, आवेशित कण होते हैं। अगला प्रश्न है, कास्मिक किरणों के संबंध में सही कथन नहीं है कौन सा? देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कास्मिक किरणों के संबंध में सही कथन नहीं है कि वे विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। कास्मिक किरणें विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं होती हैं। अगला प्रश्न है, अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी यानी परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतः संचारित की जाती हैं कहाँ पर? तो अंतरिक्ष तरंगों के रूप में परा उच्च आवृत्ति तरंगें साधारणतः संचारित की जाती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो उत्तर है वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य कहा जाता है दो उत्तरोत्तर श्रृंग और दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को। अगला प्रश्न है दोस्तों, विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग कितना होता है? तो three into ten to the power eight metre प्रति सेकंड। तो ये है विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड।
अगला प्रश्न है दोस्तों, क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयोग में लाया जाता है क्या? तो एक्स किरणों को। और एक राडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है वो किन तरंगों का प्रयोग करता है? तो वो रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है राडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए जब समताप मंडल में ओजोन का अवक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर पतित विकिरण की तरंग दैर्ध्य ten to the power minus seven M होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए कि रात्रि दृष्टि उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, तो रात्रि में देखने वाले उपकरणों में अवरक्त किरणों या इंफ्रारेड वेव्स का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, गामा किरण, एक्स किरण, परावैगनी किरण और पराध्वनिकी तरंग में से विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है, तो उत्तर है पराध्वनिकी तरंग ये विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है। अगला प्रश्न है, दृश्य प्रकाश, इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट और माइक्रोवेव में से दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगें कौन सी हैं? तो ये हैं माइक्रोवेव, ये दूरसंचार के लिए प्रयुक्त होती हैं। अगला प्रश्न है, माइक्रोवेव में विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जिनकी सीमा की आवृत्ति कितनी है? तो एक गीगाहर्ट्ज से 300 गीगाहर्ट्ज जो है माइक्रोवेव में विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति होती है। अगला प्रश्न है, टेलीविजन दर्शक डिश एंटीना प्रयुक्त करते हुए बरसात में उपग्रह सिग्नल प्राप्त नहीं करते, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है एंटीना छोटे होते हैं, वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा अवशोषित कर लेती हैं और तीसरा है वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा की मूल दिशा को विचलित करती हैं। तो ये तीनों ही कथन आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, एफएम प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाले आवृत्ति बैंड का परास कितना होता है? तो 88 से 108 मेगाहर्ट्ज के बीच एफएम प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाले जो फ्रीक्वेंसी बैंड का परास होता है। आंतों के रोगों के निदान में किन किरणों का प्रयोग किया जाता है? तो एक्स किरणों का। और सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है एक्स किरणें सीटी स्कैन में प्रयोग में लाई जाती हैं। अब आगे आइए देखते हैं ध्वनि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए, पहला प्रश्न है कि माध्यमों क्रमशः जल, इस्पात, नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल का आरोही क्रम क्या है? तो आप जान लीजिए सबसे कम जो चाल है नाइट्रोजन में, फिर जल में और सर्वाधिक जो है इस्पात में। दोस्तों देखिए सबसे कम जो है नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल और उसके बाद जल में, फिर इस्पात में सबसे अधिक। वायु, द्रव, धातु तथा निर्वात में से ध्वनि का वेग अधिकतम होता है किसमें? तो धातु में। निर्वात, जल, वायु और इस्पात में से ध्वनि का वेग अधिकतम किसमें होगा? तो इस्पात में।
अगला है दोस्तों, ठोस द्रव और गैस में ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रघ्रमण किसमें होता है? तो ठोस में। और यहाँ पर वी ए, वी डब्ल्यू और वी एस क्रमशः वायु, जल और इस्पात में। देखिए ध्वनि की गति हो तो उनका क्रम क्या होगा? तो वी ए से ज़्यादा वी डब्ल्यू में और सबसे आधे सबसे अधिक वी एस में जो है ध्वनि की गति होगी। अगला प्रश्न है, लगभग 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर ध्वनि की गति हवा, ग्रेनाइट, पानी तथा लोहे में अधिकतम किसमें होगी? तो आप जानते हैं धातुओं में ध्वनि की गति अधिकतम होगी तो लोहे में अधिकतम होगी। ध्वनि तरंगे दोस्तों, तो ध्वनि तरंगे ठोस और गैस दोनों माध्यमों में चल सकती हैं, आप जान लीजिए। ध्वनि अगर आर पार नहीं जा सकती या नहीं चल सकती किसमें? तो निर्वात में। और जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो क्या अपरिवर्तित रहता है? तो उसकी आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है। अगला है दोस्तों, म्यूजिक कंसर्ट के लिए हाल की दीवारों को कैसा होना चाहिए? तो ये ध्वनि का अवशोषण करने वाला होना चाहिए। स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तित सतह और सुनने वाले के मध्य कम से कम दूरी जो होनी चाहिए वो कितनी है? ये लगभग 16.5 मीटर, लगभग 17 मीटर होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः कितना है? तो ये 330 या 332 मीटर प्रति सेकंड होता है ध्वनि का वायु में वेग। अगला प्रश्न है, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं, इसका कारण क्या है? तो दोस्तों, ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, इसलिए दो व्यक्ति एक दूसरे की बातचीत नहीं सुन सकते। अगला है कि एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर नहीं सुन सकता, इसका कारण क्या है? तो ध्वनि को प्रचारित करने का माध्यम जो है चंद्रमा पर नहीं है, इसीलिए एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहयात्री को चंद्रमा की सतह पर नहीं सुन सकता। अगला है कि विकिरण, संवहन और चालन में से वह जिसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, तो विकिरण के लिए दोस्तों माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, विकिरण, संवहन और चालन में वह जिसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, तो उत्तर है विकिरण में। विकिरण यानी रेडिएशन में किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन हैं, कम लंबाई की बांसुरी से निम्न आवृत्ति की तरंगें उत्पन्न होती हैं और दूसरा है कि ध्वनि शैलों में से केवल अनुदैर्ध्य प्रत्यास्थ तरंगों के रूप में प्रगामी होती है। तो इसमें दोनों ही कथन आपके सही नहीं हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, पराश्रव्य तरंगों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, ये कीड़ों को नष्ट करते हैं, ये कपड़ों से धूल हटाकर उन्हें साफ कर सकती हैं, इनका उपयोग बीमारियों में उपचार के लिए किया जा सकता है और ये स्वचालित दरवाजों को नियंत्रित कर सकती हैं। तो पराश्रव्य तरंगों के बारे में ये सभी कथन सही हैं। पराश्रव्य ध्वनियाँ वे ध्वनियाँ होती हैं जिनकी आवृत्ति कितनी होती है? तो याद रखिएगा, पराश्रव्य ध्वनियाँ वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। मनुष्य की श्रव्यता की सीमा या परास कितना है? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक मनुष्य ध्वनियों को सुन सकता है। एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है तो ये है सोनोग्राफी। और दोस्तों, चमगादड़ अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं, अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका कारण क्या है? तो वे पराध्वनि तरंगे निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा निर्देशित होते हैं। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, हृदय अपश्रव्य आवृत्ति पर कंपन करता है, सही है। ध्वनि की औसत गति जो है गैस में द्रव और ठोस की तुलना में अधिक होती है, सही नहीं है क्योंकि ठोस में सबसे अधिक होती है ध्वनि की गति। मैक संख्या ध्वनि की गति को वर्णित के लिए प्रयोग में लाई जाती है और पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक, तीन और चार सही हैं, कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पराध्वनिक जेट की उड़ान के कारण नुकसान होता है किसको? तो उत्तर है ओजोन परत को नुकसान होता है पराध्वनिक जेट के उड़ान से। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है, समुद्र तल के निकट मैक संख्या एक पर जा रहे वायुयान की चाल की तुलना में 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर मैक संख्या एक पर जा रहे वायुयान की चाल अधिक होगी। कारण है कि ध्वनि की गति परिवर्ती माध्यम के ताप पर निर्भर करता है। तो कथन गलत है, कारण सही है। ध्वनि की प्रबलता मापी जाती है उसके किससे? तो उत्तर है उसके आयाम से मापी जाती है ध्वनि की प्रबलता। डेसिबल प्रयोग में लाया जाता है किसके लिए? तो उत्तर है वातावरण में ध्वनि की तीव्रता के स्तर को मापने के लिए दोस्तों डेसिबल प्रयोग में लाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो जो ध्वनि उत्पन्न होती है वो लगभग कितनी तीव्रता की होती है? तो ये लगभग 30 डेसिबल होती है। अगला प्रश्न है, 100 डेसिबल का रव यानी नॉइज का प्रबलता स्तर संयत होगा तो यंत्र कारखाना जो है 100 डेसिबल का नॉइज उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर कितना है? तो ये 45 डेसिबल है। मनुष्यों के लिए शोर की सहन सीमा करीब करीब कितनी होती है? तो याद रखिएगा 85 डेसिबल होती है।
मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर कितना होता है? तो ये 60 डेसिबल होता है। और देखिए, एक मजदूर रेल की पटरी पर कार्य कर रहा था। एक लड़का कुछ दूरी पर अपने कान पटरियों पर रखकर जब मजदूर द्वारा की जाने वाली हथौड़े की आवाज़ को सुनता है तो उसे दो बार आवाज़ें सुनाई देती हैं। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है ध्वनि का वेग इस्पात में वायु की वेग की अपेक्षा अधिक होता है। ध्वनि का वेग इस्पात में यानी पटरी पर तेजी से जाता है, जबकि वायु में देर से। अगला प्रश्न है कथन और कारण से संबंधित है। दोस्तों देखिए, कथन है एक कि जब हम ठोस से गैसीय अवस्था में जाते हैं तब ध्वनि की गति कम हो जाती है। कथन दो है कि जब हम किसी भी माध्यम में जैसे ही हम तापमान को कम करते हैं वैसे ही ध्वनि की गति बढ़ जाती है। और कथन तीन है कि ध्वनि की गति कांच के माध्यम की तुलना में एल्यूमिनियम के माध्यम में कम रहती है। इनमें कौन सा कथन सही है? तो सही कथन है जब हम ठोस से गैसीय अवस्था में जाते हैं तब ध्वनि की गति कम हो जाती है, क्योंकि ध्वनि की गति ठोस में तेज चलती है, तेज होती है, गैसों में कम। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनसे उत्पन्न ध्वनि का भेद किया जाता है कैसे? तो केवल ध्वनि गुणता यानी क्वालिटी के अंतर के कारण। एक सितार में ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं कौन सी? तो अप्रगामी और अनुप्रस्थ ध्वनि तरंगें सितार में उत्पन्न होती हैं। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है अनुरणन विशेषतः बड़े गिरजाघरों और अन्य भवनों में प्रतीत होती है। कारण है कि दीवारों, छत और धरातल से अपवर्त ध्वनि परावर्तन हो जाती है। तो इसमें ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि विस्तृत रूप से प्रयुक्त सांगीतिक स्वरग्राम, जिसे त्विडोनी स्वरग्राम कहते हैं, सात आवृत्तियों वाला होता है और स्वर सा की आवृत्ति दो सौ छप्पन हर्ट्ज होती है और नी की आवृत्ति पाँच सौ बारह हर्ट्ज होती है। इसमें से कौन सा कथन सही है? तो इसमें कोई भी कथन, न तो एक न तो दो, कोई भी कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंफ्रारेड एक्स किरणों, दृष्टिगोचर प्रकाश और रेडियो तरंगों में से किस तरंग की लंबाई सबसे अधिक होती है? तो रेडियो तरंगों की तरंग दैर्घ्य या लंबाई सबसे अधिक होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक टीवी सेट को चलाने के लिए टीवी रिमोट नियंत्रण इकाई द्वारा कौन सी किरणें प्रयोग की जाती हैं? तो याद रखिएगा, अवरक्त विकिरण और रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है टीवी रिमोट कंट्रोलर में।
अगला है, टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए जिस विद्युत चुंबकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है, तो ये अवरक्त विकिरण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होते हैं। दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचरण होता है किस विधि के द्वारा? तो याद रखिएगा, आयाम माडुलन के द्वारा दूरदर्शन में चित्र संदेशों का संचरण होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टेलीविजन प्रसारणों में श्रव्य संकेतों को प्रेषित करने के लिए कौन सी तकनीक है? तो ये है आवृत्ति आरोपण यानी फ्रीक्वेंसी मॉडुलन। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक रेडियो स्टेशन से 30 मीटर बैंड पर प्रसारण प्राप्त होता है, इस स्टेशन द्वारा प्रेषित वाहक तरंगों की आवृत्ति कितनी है? तो ये 10 मेगा हर्ट्ज होती है। अगला देखते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए और देखिए कथन और कारण से संबंधित है। कथन है, रेडियो तरंगे चुंबकीय तरंग चुंबकीय क्षेत्र में बंकित हो जाती हैं या मुड़ जाती हैं, सही नहीं है। रेडियो तरंगों की प्रकृति विद्युत चुंबकीय है। तो सही उत्तर दोस्तों कथन गलत है, लेकिन कारण सही है। इसमें रेडियो तरंगे चुंबकीय क्षेत्र में बंकित नहीं होती हैं। रेडियो तरंगों की प्रकृति जो है ये आप जान सकते हैं कि इनकी प्रकृति दोस्तों विद्युत चुंबकीय होती है। तो आज के वीडियो में आपने देखा दोस्तों ऊष्मा एवं ऊष्मागतिकी, इसके अलावा ऊष्मागतिकी तथा ध्वनि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए और त्वरित रिवीजन के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।